अतीक एहमत को लेकर लगातार उत्तरप्रदेश में हंगावा मचा हुआ है एक और उसे गुजरात के सावरमती जेल से निकाल कर 24 गंटी के सफर के बाद उसे यूपी लाया गया और यूपी लाया जाने के बाद प्रियागराज में MPML कोट ने अतीक समेत तीर लोगों को उम् कर्याली जेल में नहीं रखा जाएगा उसे वापस गुजरात भेजा जाएगा ये हमत के वकील का किया की यह जाएगा की कि राख पी व hanada ये वाह Chief के सावरभ जेल भेज HU shkesilी जाया धाया कि वापस वकील क के सावरमती जेल क्राजियाunci की अपको बता दें कि प्रियागरा वाजू पाल हत्याकांड के मुख गवा उमेश पाल के अपहरण का था जिसमें अपहर्थ करके उनके साथ जो बयान है वो पल्टवाया गया था खुद इसमें उमेश पाल ने एक तरीकी से केस दर्च करवाया था और उन्होंने यारोप लगाया था कि जब वो गवाही देने बयान नहीं पढ़ेंगे तो आपको इसका अंजाम भुगतना पड़ेगा इसके बाद वो उमेश पाल अपनी गवाही से पलड़ गए मुकर गए और हाला कि जो केस उन्होंने अपहरण का दर्च किया अब उसमें सुनवाई करते हुए MPML कोट ने अतीक एहमर समयत तीन लो वापस भेजा जा सकता है. सूतर ये कह रह 그렇지 नैनी जेल में रखने का अदेश नहीं मिला है उसे वापस गुजरात की जेल भेजा जा सकता है यानी कि अभी जिस तरीके से 24 घंटे का सफर करके अतीक आया है. उसको क्या उसी तरीके से भेजा ज्याएगा यह अब बड़ा सव के लिए उत्रप्रदेश की पुलिस आतुर थी वह भी बहुत बढ़ा विशह है क्योंकि एक याज क्या उत्रप्रदेश पुलिस ने भी दाखिल कर रखिया और यह मामला उमेश पाल हत्याकान का है जिसमें यूपिपुरिस का ये कहना है कि उसे अतीक एहमत का रिमान चाहिए ताकि वो उस मामले में उससे पूस्ताच कर सके यानि कि आपको बता दे कुछी दिनों पहले प्रियागराज में उमेस पाल जो राजू पाल हत्याकान के मुखे गवा थे जिनके अपहरन के मामले में अभी अतीक एहमत को सजा हुई है उसी उन्हीं उमेस पाल को दिन दहारे प्रियागराज में गोलियों से मार कर उनकी हत्या कर दी गई बम मारे गए गोली मारे इसके बाद प्रियागराज में बहुत बड़ा एक तरीके से क्योस हुआ अब उसी मामले में पुलिस ने आज क्या दाखिल कर रखिए कि इस मामले में पूछताज के लिए अगर रिमान डिया जाता तो क्या उसके बाद भी उसे गुजराज जेल बेजा जाएगा क्या उसे वापस से गाडियों में बिठा के रास्ते की जैसे वह आया था वैसे वापस बेजा जाएगा या जिस तरीके से 2019 में उसे हवाई जहाज में बिठाकर गुजरात बेजा गया था उस तरीके से बेजा जाएगा दरसल अभी अतीक को करीब तीन राज किया पुलिस के साथ अब बड़ा सवाल है कि आखित क्या अतीक वापस गुजराद जा रहा है सूत्रों की माने तो जी हां अतीक को वापस गुजराद देल भीज़ जाएगा फिलाल अतीक से जूरी तमाम बड़ी खबरें आपको देखने को मिलती रहेंगी उपी तक पर कि अ हुआ कि अ